देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शैलेंदर पांडे आज हम आपको बताएंगे कि जब आप वेतन पाते हैं तो वेतन पांगे कुछ हिस्से से एक बहुत छोटेसे हिस्से से कौन सा ऐसा कारे करें जिससे जीवन में खुशी आएं यानि वेतन पाने पर उचके कुछ हिस्से से कोई शुब कारी कोई मंगल कारी करना चाहिए ताकि वेतन निरंतर मिलता रहे और जीवन की मुश्किलें दूर होती रहे चाल चक्र में क्या खास है? चलिए बताते हैं चाल चक्र में आज बात करेंगे कि वेतन पाने पर उसके कुछ हिस्से से पहले हिस्से से क्या करें? कुछ हिस्सा कहां खर्च करें? एक दान करेंगे, छोटा सा दान करेंगे हर महीने इससे आपको महापुन्य मिलेगा और छोटा सा दान अगर आप करते हैं हर महीने तो आपकी तमाम मुश्किलें दूर हो जाएंगी तमाम समस्याइं स्वाहा हो जाएंगी सबसे पहले जानते हैं कि अगर आपकी राशी मेश राशी है और आप वेतन पाते हैं तो वेतन मिलने पर उसके कुछ हिस्से से क्या करेंगे मेश राशी वाले जब वेतन पाते हैं तो उसके कुछ हिस्से से निर्धन और जरूरत मंद लोगों को खाने पीने की चीज़ का दान करिये बिस्कोट, ब्रेड, कुछ भी, चावल, डाल खाने पीने की चीज़ों का जितना सामर्थे हो अब ये नहीं की 10,000 का वेतन पा रहे हैं तो 9,000 दान कर रहे हैं उसके एक हिस्से से आप खाने पीने की चीज़ का दान करेंगे दान में उड़त की दाल की बनी हुई वस्तुमें आपको जरूर देनी चाहिए या आप चाहें तो उड़त की डाल भी एक खादिपदार्ती है, उसको दान कर सकते हैं इससे benefit क्या होगा? इससे फाइदा होगा कि आपके office में तनाव कम होगा और आप विभिन्न तरह की दुरगहटनाओं से हमेशा सुरक्षित रहेंगे, हमेशा बचे रहेंगे व्रिश राशी, जब आपको वेतन मिलता है, तो उसके कुछ हिस्से से फल खरी दें जब भी आपको सेलरी मिली, वेतन मिला, उसके कुछ हिस्से से फल खरी दिए खासतोर से केला और सेब खरी दिए और इन दोनों ही फलों को मरीजों में बाटे या गाय को खिलाएं या किसी निर्धन व्यक्ति को दे दे यानि आपको अपने सेलरी के कुछ हिस्से से फल खरीदना है और इसको मरीजों में, गरीबों में बाटना है या गाय को खिलाना है ऐसा करने से नौकरी मिलने की बाधा दूर होगी क्योंकि अक्सर आपको नौकरी मिलने में दिक्कतें परेशान करती है और स्वास्थ की आपके रक्षा हो पाएगी स्वास्थ आपका बेहतर रह पाएगा मिथुन डाशी जब आपको वेटन मिलता है उसके कुछ हिस्से से वस्त्र और सौंदर ये प्रसाधन खरी दिये कपड़े खरी दिये कॉस्मेटिक्स खरी दिये परफ्यूम खरी दिये और इसे किसी सौभाग्यवती इस्त्री को दे दे किसी सुहागन महिला को अगर आप ये दे दें तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन ध्यान रखिएगा कि जो चीजें भी आप गिफ्ट कर रहे हैं या दान कर रहे हैं इसमें कोई भी काली चीज नहीं होनी चाहिए इसमें कोई भी काली चीज रखना सही नहीं होगा ऐसा करने से आपका वैवाहिक जीवन सुखद होगा आपके वैवाहिक जीवन की मुश्किलें दूर होंगी आपका धन बहुत खर्च होता है धन-बरबाद बहुत होता है धन की बचत भी आसानी से हो पाएगी करकराशी जब आपको वेतन मिलता है जब भी मिलता है, उसके कुछ हिस्से से कपड़े और जूते खरी दें, इसको घर के या आस पास के किसी वृद्ध को प्रेम पूर्वक दे दें, कपड़े और जूते या केवल कपड़े या केवल जूते किसी वृद्ध को दे दें, वृद्ध नहीं मिलता है, तो किसी निर् आपके काम में आपकी तरक्की जादा होगी साथी साथ आपके स्वास्त की और आपके आयू की रक्षा होगी आपकी सेहत बेतर होगी और आपकी आयू लंबी होगी सेहत की जो मुश्किले निरंतर लगी रहती हैं वो आपको परिशान नहीं करेंगी वेतन के कुछ हिस्से से आप धेर सारे फूलों के पौधे खरीदें जब भी आपको वेतन मिलता है उसका कुछ हिस्सा निकालें उससे धेर सारे फूलों के पौधे खरीदें या फूलों के बीज ले आएं और घर में आसपास में गली महले में इन पौधों को लगाएं पार्क में लगाएं सड़क पर लगाएं या बीज भी खेर दें ऐसा हर महीने करें ऐसा करने से बेनफिट क्या होगा इसके अलामा संतान पक्ष से आपको कभी भी कष्ट नहीं होगा संतान को ले करके आपको चिंताय नहीं करनी पड़ेंगी या संतान प्राप्ति की अगर मुश्किल आने की संभावना है तो वो मुश्किल भी परेशान नहीं करेगी कन्या राशी दान करवाना कन्या वालों के लिए बड़ा मुश्किल काम है लेकिन फिर भी सुन लीजिए, अगर आपकी राशी कन्या है, तो वेतन के कुछ हिस्से से आप मिठाई और चौकलेट खरीदिए, मिठाई और चौकलेट खरीदना आपके लिए बेहतर होगा, घर के और आसपास क लोगों में इसे प्रेम से बाटिये, इसको घर के लोगों में प्रेम से बाटें, या आसपास के लोगों में प्रेम से बाटें, खास तोर से बच्चों में जरूर बाटें, चोटे-चोटे बच्चों को चौकलेट और मिठाई दें, ऐसा हर महीने में एक बार करें, इससे क आएगी नौकरी में स्थर्ता आएगी साती साथ आप दुरघटना से बचे रहेंगे आप एकसिडेंट इसे सुरक्षित बने रहेंगे तुलाराशी वेतन का कुछ भाग किसी अस्पताल में दान कीजिए कुछ भाग अस्पताल में चैरिटी के बॉक्स होते हैं न उसमें जा करके कुछ भाग आपको दान करना है हर महीने में या किसी व्यक्ति का उस पैसे से आपको इलाज करवाना है, किसी व्यक्ति को इलाज में पैसे कम पड़ रहे हैं, उसको डोनेट कर दिया, उसको दान कर दिया, ऐसा करने से आपकी नौकरी बिना बाधा के चलती रहेगी, क्योंकि आप नौकरी जब भी करते हैं, उसमें उतार चड़ाओ बहुत आते हैं उसमें बाधाएं बहुत आती हैं तो ऐसा अगर आप करेंगे हर महीने में सेलरी के कुछ हिस्से से हॉस्पिटल में दान करेंगे मरीजों की साहेता करेंगे तो आपकी नौकरी बिना बाधा के चलेगी और आपको पारिवारिक सुख मिलेगा बाधार में जो इस्ट्रिस का लेवल रहता है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा वरिश्चिक राशी वेतन के कुछ हिस्से से आप लोगों के पानी पीने की व्यवस्था कीजिए अपने वेतन का कुछ हिस्सा खर्च करिए पानी के जार खरीद लीजिए या पानी का एक पक का स्रोत बनवा दीजिए एक जगा प्याव बनवा दीजिए या मटके में पानी भरके पानी के घड़े जगां जगां रखवाते रहिए हर महीने में ऐसा करने से क्या होगा अगर आप लोगों को जल पिलाते हैं लोगों के जल पीने में सहायता करते हैं हर महीने अपने वे वो भी निश्चित रूप से दूर हो जाएगी वो भी निश्चित रूप से दूर बनी रहेगी धनुराशी आप अपने वेतन के कुछ भाग से लिखने पढ़ने का सामान खरी दिए कौपी खरी दिए किताब खरी दिए पेन खरी दिए शार्पनर पेंसिल जो लिखने लिखने की सामान की जरूरत है उन बच्चों में इसको बाट डीजिए ऐसा करने से नौकरी में बार-बार आपका स्थान परिवर्तन नहीं होगा नौकरी में बार-बार चेंज की संभावना नहीं बनेगी तो हर महिने अपने वेतन के कुछ हिस्से से आपको एक अच्छा काम करना है और उससे जीवन में बहुत सारे फाइदे हो रहे हैं ये तो आप समझ पा रहे हैं बात अब मकर राशी के करते हैं मकर राशी वालों को क्या करना चाहिए वेतन के कुछ हिस्से से आप खाने पीने की चीज़े खरी दिये और इसको गरीब व्यक्तियों में बाट दीजिए वेतन के कुछ हिस्से से खाने पीने की चीज़े हैं चावल है, डाल है, सबजी है, आटा है, नमक है या ब्रेड है, बिस्किट है, बटर है जो भी खाने पीने की चीज़ें हैं ये खरीदिये और इसको गरीब लोगों में बाट दीजिए ऐसा अगर आप सो मुवार को करें तो ज़्यादा उत्तम होगा ज़्यादा बढ़िया रहेगा जब भी आप वेतन पाएं तो उसके बाद उसके कुछ हिस्से से सो मुवार को गरीबों को खाने पीने की चीज़ें बाटें ऐसा करने से आपके खर्चे नियंतरित होंगे और आप मन्चाही नौकरी कर सकेंगे नौकरी में किसी भी तरह की बाधा, किसी भी तरह की समस्या परिशान नहीं करेगी कुम्भराशी वेतन का कुछ भाग आपको इस्तमाल करना है लोगों के मुफ्त इलाज पर यानि जिसको पैसे की जरूरत है अपना इलाज करवाने के लिए उसमें आप उसको जितना भी आपसे संभव हो आप पैसा दे करके सहायता कर सकते हैं आप चाहें तो दवाईयां भी बाट सकते हैं, दवाईयां बाटना भी आपके लिए बेहतर होगा ऐसा करने से आपका स्वास्त उत्तम होगा साथी साथ आपको धन का अभाव नहीं होगा यानि अगर आपको धन का अभाव रहता है सेहत के मुश्किलें परिशान करती है तो अपने वेतन के कुछ हिस्से से आप लोगों की सहायता करिए उनके बीमारी के इलाज में या दवाईयां बाटिए तो आपके लिए बहुत सुन्दर होगा मीन राशी वेतन के कुछ हिस्से से आप पशुओं के चारे और पक्षियों के दाने पानी की व्यवस्था कीजिए यानि जब भी वेतन पाते हैं उसके कुछ हिस्से से पक्षियों के लिए दाना खरीद लिया पशुओं के लिए चारा खरीद लिया और उनको अपने हाथ से खिलाने की व्यवस्था की ऐसा हर महीने करते जाईए ऐसा करने से आपका व्यवहार बहुत अच्छा रहेगा आपका व्यवहार सदैव उत्तम रहेगा साती साथ आपके सहकर्मियों से आपका वाद विवाद नहीं होगा यानि आपका स्वास्य अच्छा आपका मन अच्छा आपका सुभाव अच्छा और आफिस में कलीक के साथ सहकर्मियों के साथ आपका वाद विवाद नहीं होगा ऐसी संभावना बन जाएगी तो याद रखिए कि हर धर्म में और तक्रीबन हर परंपरा में ऐसा कहा गया है कि जो आपकी अर्निंग होती है जो आप आय होती है पैसे कमाते हैं उसका कुछ हिस्सा दान करना चाहिए और अगर ये दान करते हैं तो आपकी अर्निंग में आपकी आय में बढ़ोतरी होती है और जीवन की बहु से निकाल सके उतना पैसा निकाल करके लोगों की सहायता करें दान करें उस पैसे को अच्छे कारे में इस्तेमाल करें निश्चित रूप से आपको लाब होगा आप देखेंगे कि आपका वेतन भी बढ़ेगा आपकी तरक्की भी होगी और जीवन की बहुत सारी जानी अंजा सानी बाधाओं से आप बचे रहेंगे